तो यार अब बच्चों के पास ही डाउट आ रहा है कि हमने चॉइस सेव कर ली ती चॉइस आटो लॉक हो गई है या हमने चॉइस लॉक कर दी चॉइस लॉक होने का काम हो चुका है तो बेसिकली अब आप एडिटिंग नहीं कर सकते अपनी चॉइस की अब आपने जो समिट ह हो चुका है आपका वो फाइनल है उसी के बेसिस पे आपको जो है अब फर्दर जो सा के अंदर ब्रांचेज मिल रही होगी राउंड वन राउंड टू राउंड त्री से लेके राउंड सिक्स त्यानी एंड राउंड तक अब चॉइस का काम खतम अब चॉइस ना आप लोड करनी पड़ीगी तो यह जोसा की साइट पर आप जाएंगे जोसा.nick.in पर आप जाएंगे वहां पर रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग का उप्षिन आएगा उसमें आप क्लिक करेंगे अपना जे इमेंस का या जो भी आपका लॉगिन इड पासवर्ड है व उनको प्रेंट करके सेव करके रख लीजिये, future reference के लिए वह काम आएगा, अगर आप मेर से पूछें हमको रखनी चैये की नहीं रखनी चैये क्योंकि अगर आपने मानलो 150 है 200 choices भरी है तो आपको यह तो याद नहींगी कौन से number पर कौन सी choice भरी है तो जो आपको first round में branch alert होईगी आप अपने lock choice letter जो आपने print के वह उसके अंदर देख सकते होगी मेरे को यह मिल गया है फ्यूचर reference में आपको वह काफी ज़्यादा काम आने वाला है फर्दर जो साके rounds के अंदर option आ चुका है वहाँ जाईए अपने login credential से login करिए और उसको download करके रख लीजे ठीक है पीडियो informative लगी हो तो like कर देना चैनल को subscribe कर देना अपने friends के साथ इसको share कर देना तब तक के लिए have a nice day bye bye take care